हेलो दोस्तों, welcome to maharshistudy। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 12 का मैथ चैप्टर 7.4 के बारे में, ठीक है। और ये वीडियो चैप्टर 7.4 का पार्ट 3 है, ठीक है। और पार्ट 1 और 2 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिएगा। तो इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 21 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 21 को सॉल्व करते हैं। और जो भी बेसिक था वो हमने पार्ट 1 में बता दिया था, ठीक है। तो इसमें हम केवल क्वेश्चन को हल करेंगे। तो चलिए देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 21 को हम कैसे हल करेंगे, इसको हम डायरेक्ट बता रहे हैं आपको। पहले लिखिए x प्लस टू, फिर बराबर में a लिखिए, ये इसका नियम होता है, फिर d बाई डी एक्स, और फिर इसको लिख दीजिए x का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और प्लस में b, ठीक है। अब इसको क्या करिए, x प्लस टू इस तरह से लिखिए, फिर a, अब इसका आप अवकलन कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि d बाई डी एक्स लगा है तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर का अवकलन हो जाएगा टू एक्स प्लस में टू एक्स का अवकलन हो जाएगा केवल टू, ठीक है, और प्लस में b है तो इसको b रखाइए। अब क्या करिए, a को इसमें गुणा कर दीजिए तो x प्लस टू बराबर में टू एक्स और a प्लस में टू ए और ये प्लस में b है। अब क्या करिए, इस यक्स का इस यक्स के साथ तुलना करिएगा, ठीक है। तो लिखिए x बराबर में टू एक्स और a। अब देखिए टू एक्स ए के साथ में गुणा कर रहे हैं तो बराबर की इधर करेंगे तो भाग करने लगेगा, तो हो जाएगा x अपान में टू एक्स और बराबर में ए, इस एक्स से ये वाला एक्स खत्म, तो एक बटा दो बराबर में ए, तो इस तरह से ए बराबर हमें एक बटा दो मिल गया। अब हमारे पास क्या है, टू ए बी और फिर इधर से केवल दो बचा है, ठीक है। तो लिखिए टू, अब ए बराबर हमने एक बटा दो निकाला है तो लिखिए गुणे में एक बटा दो प्लस में ये बी है, बराबर में क्या लिखेंगे, ये जो दो बचा है ये वाला दो, अब इससे ये कैंसिल, तो बचा क्या केवल एक। अब एक जब बराबर की इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, b बराबर में दो माइनस एक, तो मतलब कि b बराबर केवल एक बचा, इस तरह से, ठीक है। अब क्या करिए, अब इसको यहाँ पर उतार दीजिए। अब जब उतारेंगे तो i बराबर में और उसके बाद से क्या x प्लस टू, फिर रूट में x का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और ये डी एक्स, इस तरह से हो गया। अब क्या करिएगा, अब इसको हम, अब इसके स्थान पर जो x प्लस टू है इसके स्थान पर हम ये वाला वैल्यू पुट करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा a फिर टू एक्स प्लस में टू और प्लस में b और बट्टा में रूट में रहेगा x का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और ये डी एक्स, ठीक है। अब क्या करिए, a और b इसका मान हमने यहाँ पर निकाल रखा है तो इसी मान को यहाँ पर हम पुट कर देंगे, तो ये हो जाएगा a बराबर क्या है एक बटा दो, तो एक बटा दो और टू एक्स प्लस में टू, b बराबर क्या है एक है तो यहाँ पर एक लिख देंगे और उसके बाद से इसको हम लिख देंगे एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और ये डी एक्स, इस तरह से हो गया। अब समझिए, अब इसको हम अलग अलग कर देंगे, कैसे समझिए, एक बटा दो को हम बाहर इधर लेते हैं तो एक बटा दो, फिर इस तरह से इसका चिन्ह लगाइए, फिर x sorry two x plus में टू, अब इसके नीचे ये रूट वाला मान रखिए, एक्स का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री। अब यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर आप प्लस लगाइए, फिर ये चिन्ह लगाइए। अब यहाँ पर एक है तो यहाँ पर लिखिए एक और फिर रूट में एक्स का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और ये डी एक्स, ठीक है। इस तरह से आप अलग अलग करेंगे। अब क्या करेंगे, इसको हम बारी बारी से हल करेंगे। तो इसको पूरा को मान लेते हैं P और इसको पूरे को मान लेते हैं हम Q, ठीक है। तो पहले P को हल करते हैं, तो P बराबर क्या है, एक बटा दो और उसके बाद से ये है टू एक्स प्लस में टू, फिर अपान में है एक्स का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और डी एक्स, ठीक है। केवल ये वाला पार्ट हल कर रहे हैं अभी। अब इसको हम मान लेते हैं t बराबर, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री बराबर में t। अब इसका हम अवकलन करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स, अब टू एक्स का केवल जब अवकलन करेंगे तो हो जाएगा टू, टी बराबर क्या हो जाएगा, टी का मान डी टी अपान में डी एक्स, ये हो गया। अब यहाँ से हम डी एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे तो हो जाएगा डी एक्स बराबर में डी टी अपान में टू एक्स प्लस में टू, तो ये इस तरह से निकल गया यहाँ पर। अब डी एक्स की वैल्यू हम यहाँ पर रखेंगे तो ये हो जाएगा एक बटा दो और टू एक्स प्लस में टू, अब इसके बराबर क्या माना है टी, तो रूट में हो जाएगा टी, फिर डी एक्स के स्थान पर डी टी अपान में टू एक्स प्लस में टू, इस तरह से। अब इससे ये कैंसिल, तो बचा क्या एक बटा दो, फिर वन अपान में रूट में टी और ये डी टी। अब समझिए, अब रूट का मतलब क्या हुआ, टी की घात में एक बटा दो के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। तो लिख लीजिए एक बटा दो पहले यहाँ पर लगाइए और उसके बाद से वन अपान में टी की घात में एक बटा दो और ये डी टी, इस तरह से करिए। अब क्या करिए, अब तो यहाँ पर हमारा क्या बचा, अब टी की घात में एक बटा दो, तो ये क्या हो जाएगा। अब देखिए टी की घात में एक बटा दो कब लिखते हैं, जब ये रूट होता है, ठीक है। तो अगर एक बटा दो लगा है तो इसको हम रूट में कर सकते हैं, तो इस तरह से हम कर देंगे रूट में। अब ये क्या हो जाएगा टी, ठीक है, रूट में टी हो जाएगा। अब टी की वैल्यू यहाँ पर हम पुट कर देंगे तो टी बराबर हमने क्या माना था, ये वाला, तो इसको हम कर देंगे रूट में एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और प्लस में सी, ठीक है। तो इस तरह से ये वैल्यू जो निकला ये हमारा p बराबर निकला, ठीक है। तो ये p बराबर निकल गया। अब हम q बराबर निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या है, q बराबर ये वाला पोर्शन, तो इसको हम कर देंगे q बराबर में वन अपान रूट में x का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री। अब इसको हम एक्स स्क्वायर और ए के स्क्वायर के फॉर्म में इसको बदलना है। तो देखिए कैसे करेंगे, इसको लिखिए एक बटा दो, फिर रूट में x का स्क्वायर प्लस में ये टू एक्स है तो टू एक्स इस तरह से लिखिए, फिर प्लस में तीन। अब क्या नियम होता है कि यहाँ पर कोई भी संख्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद से जब यहाँ पर कोई संख्या नहीं है तो ये सही है। अब ये जो बीच वाला होता है, इस बीच में कोई भी संख्या हो तो इस समय क्या है, दो है, इस दो में हम दो से भाग करेंगे, ठीक है। बीच में कोई भी संख्या उसमें हम दो से ही भाग करेंगे, ये इसका नियम होता है। तो दो में यहाँ पर दो है तो इसमें दो से भाग करेंगे तो इस तरह से ये कट जाएगा तो बचेगा एक। तो एक हम क्या करेंगे, प्लस में एक बार एक का स्क्वायर कर देंगे, फिर माइनस में एक बार एक का स्क्वायर कर देंगे और ये डी एक्स इस तरह से, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपान रूट में एक्स स्क्वायर है तो एक बार एक्स लिखिए, फिर ये टू एक्स के आगे क्या है, प्लस है, ठीक है, तो यहाँ पर प्लस लिख दीजिए। अब ये जो हमने एक्स्ट्रा में लगाया है एक का स्क्वायर और एक का स्क्वायर, तो इसमें से ये जो प्लस वाला है, प्लस वाला का एक यहाँ पर लिखिए और सबका होल स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। अब इसको अगर आप होल स्क्वायर फॉर्मूले पे तोड़ते हैं तो ये आ जाएगा, आएगा कितना, एक्स का स्क्वायर और टू एक्स और प्लस में वन, ये इतना आएगा। अब बचा क्या, अब ये बचा और ये माइनस वाला बचा, तो दो में से एक को घटाएंगे तो क्या बचेगा, प्लस में दो। तो प्लस में दो को हम क्या करेंगे, रूट में कर देंगे और ये होल स्क्वायर लगा देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा क्योंकि जब होल स्क्वायर लगा और रूट में है, ठीक है। तो इसको जब हम होल स्क्वायर करेंगे तो ये दो आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, जैसे कि अगर इस तरह से है तो होल स्क्वायर का मतलब क्या होता है कि रूट में दो गुणे रूट में दो, इस तरह से मतलब इसका होता है। तो रूट दो गुणे रूट दो, ये दो ही आएगा। अब इसको आगे समझिए, अब हम कर देंगे, अब इस पर फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, अगर देखिए जैसे कि ये x है, ठीक है, तो x का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला एक बार x प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस में रूट में दो और इस तरह से लिख देते हैं। फॉर्मूला देखिए डी एक्स अपान में रूट में x का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर बराबर होता है लॉग x plus root में x का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर प्लस सी, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इस पर अप्लाई कर देते हैं तो हो जाएगा लॉग और x, तो x के स्थान पर ये वाला वैल्यू रखेंगे x प्लस वन, फिर प्लस है तो लिखेंगे प्लस, फिर रूट में x का स्क्वायर मतलब कि x प्लस वन का whole square plus a plus में a मतलब कि रूट दो का होल स्क्वायर और प्लस में c। अब समझिए, अब ये वाला जो वैल्यू आया है किसको हल करने के बाद आया है, ये वाला वैल्यू जब हमने इसको हल किया है तो ये वैल्यू आया है। तो अगर इसको हल करने पर ये आ रहा है तो इसके स्थान पर हम ये वाला वैल्यू पुट कर सकते हैं, तो वही काम यहाँ पर कर देना है। तो हो जाएगा लॉग x प्लस वन और रूट में, सॉरी वन नहीं रहेगा, अब इसके स्थान पर कर देंगे x का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और प्लस में c। तो ये क्या q बराबर ये इतना मान आ गया। तो हम क्या करेंगे, अब p को हल करने पर ये हमने p माना था तो इसके स्थान पर p का वैल्यू रख देंगे और इसके स्थान पर q का वैल्यू रख देंगे, ठीक है, और ये आंसर आ जाएगा। तो देखिए, तो पहले p वाला मान रखेंगे, तो p का मान ये है, तो यहाँ पर रखिए x का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और बीच में क्या है, देखिए इन दोनों के बीच में प्लस का चिन्ह है, तो यहाँ पर भी प्लस का चिन्ह लगाइए, इस तरह से प्लस लगाइए और उसके बाद से ये q वाला मान रख दीजिए, तो हो जाएगा क्या, log x x plus one रहेगा यहाँ पर, x प्लस वन फिर रहेगा प्लस, ठीक है। तो यहाँ पर x प्लस वन और उसके बाद से प्लस, फिर रूट में x का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री और प्लस सी, और यही इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन भी एकदम उसी प्रकार से करेंगे, इसमें क्या है, बस केवल रूट नहीं लगा है, ठीक है। तो इसको भी कर देते हैं। क्या करेंगे, पहले x प्लस थ्री बराबर में a, फिर d बाई डी एक्स और उसके बाद से ये वाला वैल्यू रख देंगे एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में फाइव और प्लस में b। अब x प्लस थ्री बराबर में a, अब इसका हम अवकलन करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स, फिर टू एक्स का माइनस में केवल टू हो जाएगा, फिर प्लस में b। अब a का इसमें गुणा कर देंगे तो x प्लस थ्री बराबर में टू एक्स टू एक्स और a माइनस में टू ए प्लस में b, ठीक है। अब इस x का तुलना इस x के साथ करेंगे, टू एक्स के साथ, तो लिखिए x बराबर में टू एक्स और a। अब इसको हम इधर कर देंगे तो हो जाएगा x अपान में टू एक्स बराबर में a, इस x से ये वाला x का कैंसिल, तो एक बटा दो बराबर में a।
हो गया। अब ये माइनस में टू ए है, अब देखिए माइनस में टू ए प्लस बी, तो माइनस में लिखेंगे टू, अब ए बराबर हमने क्या निकाला एक बटा दो, तो गुणे एक बटा दो प्लस में बी और बराबर में ये वाला तीन रखेंगे तो तीन हो गया, इससे ये कैंसिल, ठीक है। तो बचा क्या, केवल माइनस बचा है, माइनस एक। तो जब माइनस एक को हम उधर करेंगे तो b बराबर क्या हो जाएगा तीन, और माइनस एक जब बराबर किधर जाएगा तो प्लस में एक हो जाएगा, तो b बराबर चार, ठीक है। अब ऊपर वाला ये वाला मान यहाँ पर रखेंगे, i बराबर में इस तरह से x प्लस थ्री और एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में फाइव और डी एक्स। अब इसके स्थान पर हम ये वाला वैल्यू रखेंगे, तो चलिए रख देते हैं। तो ये हो जाएगा a और उसके बाद से टू एक्स माइनस में टू और प्लस में b और फिर x का स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में फाइव और ये डी एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब ए के स्थान पर ये वाला वैल्यू, बी के स्थान पर ये वाला वैल्यू, तो हो जाएगा एक बटा दो फिर टू एक्स माइनस में टू प्लस में बी के स्थान पर फोर, फिर x का स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में फाइव और ये डी एक्स, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, इसको हम अलग अलग कर देंगे क्योंकि बीच में प्लस लगाए तो अलग अलग हो सकता है। तो हम क्या कर देंगे, एक बटा दो को बाहर, अब टू एक्स माइनस में टू, फिर इसके नीचे x का स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में फाइव और यहाँ पर डी एक्स, फिर प्लस यहाँ पर प्लस लगाइए, फोर है तो फोर को इधर कॉमन लीजिए और इस तरह से कर लीजिए। फिर यहाँ पर फोर जब कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक बचेगा, तो एक फिर नीचे x का स्क्वायर माइनस में दो एक्स माइनस में पाँच और ये डी एक्स, इस तरह से करिए, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, p और q मान लेंगे, तो ये वाला पोर्शन मान लेते हैं p और ये वाला प्लस के इधर वाला ये मान लेते हैं q। तो पहले p को हल कर लेते हैं, तो लिखिए एक बटा दो फिर टू एक्स माइनस में टू फिर x का स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में फाइव और ये डी एक्स, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसके बराबर हम t मान लेते हैं, तो एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में फाइव बराबर में t, तो टू एक्स माइनस में टू बराबर में t का हो जाएगा डी टी अपान में डी एक्स। तो यहीं से हम डी एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, तो डी एक्स बराबर हो जाएगा डी टी अपान में टू एक्स माइनस में टू, ठीक है। तो यहाँ से हमें डी एक्स बराबर ज्ञात हो गया। अब इस वाले मान को यहाँ पर रखेंगे एक बटा दो फिर टू एक्स माइनस में टू फिर अपान में रूट तो है नहीं तो ये रूट नहीं लगाएंगे। अब इसके बराबर हमने टी माना है तो यहाँ पर लिखिए टी, डी एक्स के स्थान पर ये वाला वैल्यू रखेंगे क्या, डी टी अपान में टू एक्स माइनस में टू, इससे ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तो बचा क्या, एक बटा दो, फिर वन अपान में टी और ये डी टी बचा, ठीक है। अब इसको देखिए, इस पर फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है क्या, एक बटा दो पहले लिख लेंगे। अब इसके लिए लॉग का फॉर्मूला होता है कि जैसे कि वन अपान में एक्स हो तो इसको लिख देंगे लॉग और टी, एक्स होता तो एक्स लिखते, टी है यहाँ पर तो टी लिख दिए, प्लस में सी। अब टी के स्थान पर वैल्यू रख देते हैं एक बटा दो और लॉग टी बराबर हमने क्या माना, ये वाला, तो एक्स का स्क्वायर माइनस में दो एक्स माइनस में पाँच और प्लस में सी, ठीक है। तो पी बराबर ये वैल्यू हमने निकाल दिया। अब क्यू बराबर निकालेंगे, देखिए चार है तो यहाँ पर लिखेंगे चार और उसके बाद से वन अपान में एक्स का स्क्वायर माइनस में दो एक्स माइनस में पाँच और ये डी एक्स। अब इसको देखिए, अब ये हो जाएगा क्या, फोर पहले करेंगे। अब इसको भी हम एक्स के स्क्वायर और ए के स्क्वायर के फॉर्म में बनाएंगे तो हो जाएगा वन अपान में, यहाँ पर कोई भी संख्या नहीं है, अच्छी बात है, तो एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पर बीच में क्या है, टू एक्स है, तो इस टू में हम टू से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक आएगा। तो पहले एक बार टू एक्स माइनस में फाइव इस तरह से उतार लेंगे। अब एक को हम माइनस में एक बार एक का स्क्वायर, फिर एक बार प्लस में एक का स्क्वायर करेंगे, ये इसका नियम होता है बनाने का। अब इसमें हम वन अपान में इसको हम पहले रखेंगे क्या, एक्स, ठीक है। फिर देखेंगे टू एक्स के पहले क्या है, यहाँ पर अगर मान लीजिए यहाँ पर टू एक्स है, अगर सिक्स एक्स होता या नाइन एक्स होता तो भी हम बस केवल चिन्ह से मतलब है, चिन्ह यहाँ पर क्या है, माइनस है, तो यहाँ पर लगाइए माइनस, और इन दोनों में से जो हमने एक्स्ट्रा में रखा है प्लस माइनस में, इसमें से हमेशा प्लस वाला लीजिए, तो प्लस में और ये माइनस तो माइनस ही रहेगा, और वन लिखिए फिर होल स्क्वायर लगा दीजिए। बचा क्या है अब, अब बचा यहाँ पर ये माइनस में पाँच और माइनस में एक, क्या हो जाएगा, माइनस में सिक्स हो जाएगा। अब इसको होल स्क्वायर बनाने के लिए इसको करेंगे रूट में और इसका होल स्क्वायर कर देंगे और ये डी एक्स इस तरह से, ठीक है। अब ये इस पर कौन सा फॉर्मूला बन जाएगा, ये मान लीजिए एक्स का स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर, ठीक है। तो जब एक्स का स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर हो तो इस पर फॉर्मूला हम लगा देंगे। देखिए यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ये फॉर्मूला जैसे होता है कि डी एक्स अपान में एक्स का स्क्वायर माइनस में ए स्क्वायर बराबर होता है वन अपान में टू ए और लॉग x माइनस में ए और x प्लस में ए प्लस सी, तो ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। यहीं पर अप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा क्या, पहले तो फोर लिखेंगे और उसके बाद से क्या वन अपान में टू ए, ठीक है। तो लिखिए वन अपान में टू, तो टू हो गया, ए तो ए इसमें क्या है रूट छः है, रूट छः। उसके बाद से लॉग, फिर मोड में x माइनस ए, तो x के स्थान पर ये है तो x माइनस में वन और फिर माइनस है तो माइनस ए, ए मतलब कि रूट सिक्स, रूट सिक्स और फिर नीचे x माइनस में वन, फिर प्लस में ए तो प्लस में रूट सिक्स और प्लस सी। अब ये दो एकम दो, दो दूना चार, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दो बटा रूट छः और लॉग x माइनस में वन माइनस में रूट सिक्स और x plus sorry x minus में x माइनस वन और प्लस में रूट सिक्स और प्लस सी। तो यही इसका क्या Q का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब P के स्थान पर यहाँ पर इसको हमने P माना था ये वाला, तो इसको जो हल किए हैं उसके स्थान पर उसका मान रखेंगे और बीच में प्लस लगा के Q का मान रख देंगे। देखिए कैसे, पहले P का मान क्या आया है ये वाला, तो लिखेंगे एक बटा दो लॉग x का स्क्वायर माइनस में दो एक्स माइनस में पाँच, ठीक है। बीच में प्लस वाला चिन्ह है तो प्लस लगाइए, फिर दो बटा रूट छः और लॉग x माइनस वन माइनस में रूट सिक्स और x माइनस वन प्लस में रूट सिक्स और प्लस में सी, और यही इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस को कैसे करेंगे, इसमें भी सेम वही प्रक्रिया करेंगे। पहले लिखेंगे पाँच एक्स प्लस में तीन बराबर में ए, फिर डी बाई डी एक्स और नीचे एक्स के स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस प्लस बी, ठीक है। अब लिखिए पाँच एक्स प्लस में तीन बराबर में ए, अब इसको लिखेंगे टू एक्स प्लस में फोर और प्लस में बी, ठीक है। अब ए का इसमें गुणा कर दीजिए तो पाँच एक्स प्लस में तीन बराबर में टू एक्स और ए प्लस में फोर ए और प्लस बी। अब इसका कंपेयर इसके साथ कर दीजिए, ठीक है। तो पाँच एक्स बराबर में टू एक्स और ए। अब देखिए पाँच एक्स के नीचे लिखिए टू एक्स और बराबर में ए, अब इसका इस कैंसिल हो गया, ठीक है। तो पाँच बटा दो बराबर में ए, ए का वैल्यू ये इतना आ गया। अब समझिए, अब चार है तो लिखिए चार, ए है तो ए बराबर ये इतना गुणे पाँच बटा दो प्लस में बी, अब इस सबके बराबर में ये वाला रखेंगे तीन, तो एक दो दो दूना चार, तो दो गुणे पाँच, दो पच्चीस दस हो जाएगा, तो दस प्लस बी बराबर में तीन। अब दस इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, बी बराबर में माइनस सात, इतना आ गया। अब इसको करेंगे क्या, अब यहाँ पर समझिए, अब इसको नोट करेंगे इस तरह से, पाँच एक्स प्लस में तीन, फिर रूट में एक्स का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस दस और ये डी एक्स। और फिर अब इसके स्थान पर हम क्या रखेंगे, ये वाला मान रख देंगे, तो ए और दो एक्स प्लस में चार और प्लस में बी, फिर रूट में यही वाला मान रख दिया जाएगा, ठीक है। तो हो जाएगा x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस और ये डी एक्स। अब ए के स्थान पर ए का मान, बी के स्थान पर बी का मान रख देंगे, तो ये हो जाएगा ए बराबर क्या है, पाँच बट्टा दो और टू एक्स प्लस में फोर प्लस में बी के स्थान पर माइनस सात, ठीक है। तो ये माइनस सात है, यहाँ पर तो प्लस है, तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस में सात, और सबके नीचे रूट में x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस और ये डी एक्स। अब इसको अलग अलग कर देंगे तो ये हो जाएगा क्या, पाँच बटा दो को बाहर ले लेते हैं, तो पाँच बटा दो यहाँ पर बाहर आ गया, ऊपर बचा टू एक्स प्लस में फोर, अब इसके नीचे x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस और ये डी एक्स प्लस, अब सात को कॉमन लीजिए, ठीक है, तो सात यहाँ पर कॉमन हो गया तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जब माइनस है तो यहाँ भी माइनस रहेगा। फिर ये वन अपान में रूट में x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस और ये डी एक्स, ठीक है। अब ये वाला पोर्शन मान लीजिए P और ये Q, ठीक है। अब इसको अलग अलग करके हल करेंगे, तो चलिए पहले P वाला हल करते हैं। तो P बराबर क्या है, पाँच बट्टा दो और ये वाला टू एक्स प्लस में फोर और नीचे क्या है, x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस और डी एक्स। इसको मान लेते हैं t, तो एक्स स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस दस बराबर में t, ठीक है। अब इसका अवकलन जब करेंगे तो एक्स स्क्वायर का हो जाएगा टू एक्स, चार एक्स का अवकलन हो जाएगा केवल चार, दस का तो जीरो हो जाएगा। अब t का हो जाएगा डी टी अपान में डी एक्स, ठीक है। अब यहाँ से हम डी एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे तो हो जाएगा डी टी और अपान में कर देंगे टू एक्स प्लस में फोर, ये इतना आ जाएगा, ठीक है। अब समझिए, अब हम क्या करेंगे, अब डी एक्स के स्थान पर ये वाला वैल्यू पुट कर देंगे, तो लिखिए p बराबर ये हो जाएगा p बराबर में इसको लिखेंगे पाँच बट्टा दो और टू एक्स प्लस में फोर अपान इसके बराबर टी माना है तो रूट में तो रूट में टी हो जाएगा। अब डी एक्स के स्थान पर डी टी अपान में टू एक्स प्लस में फोर, इससे ये कैंसिल, तो क्या बचा पाँच बट्टा दो और ये वन अपान में रूट टी और डी टी, इस तरह से। अब देखिए रूट टी था तो कैसे हमने किया था, इसको हम डायरेक्ट कर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा टी की घात में माइनस में एक बटा दो और डी टी, फिर हो जाएगा पाँच बटा दो और फॉर्मूला अप्लाई कर देना है तो हो जाएगा क्या, टी की घात में एक बटा दो फिर एक बटा दो प्लस में सी, इतना हो जाएगा जब फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, ठीक है। फॉर्मूला ये वाला अप्लाई करके आप लोग देख सकते हैं, एक्स की पावर में एन डी एक्स बराबर में एक्स की पावर में एन प्लस वन और एन प्लस वन प्लस में सी, एन के स्थान पर ये जो घात है माइनस में यही वाला अप्लाई होगा, तो यही हमने यहाँ पर किया है। तो तीन स्टेप में है, एक दो तीन, तो सबसे नीचे वाला दो ऊपर चला जाएगा तो पाँच बटा दो पहले से ही है, अब ऊपर आया ये दो तो हो जाएगा दो। अब टी की घात में एक बटा दो प्लस में सी, इससे ये कैंसिल, तो पाँच, अब टी की घात में एक बटा दो मतलब कि टी को हम रूट में लिख सकते हैं, तो रूट में टी का मान क्या हो जाएगा, टी बराबर हमने माना है यहाँ पर ये, तो इसी को यहाँ पर रख देंगे x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस और प्लस सी, तो ये इसका क्या हो गया, p बराबर निकल गया मान, ठीक है। अब q बराबर निकालते हैं, तो देखिए यहाँ पर ये q बराबर है तो यहाँ पर हम नोट कर देते हैं q बराबर में सात और वन अपान रूट में x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस, ठीक है। अब इसको हम क्या कर देंगे इस तरह से dx, तो सात वन अपान में रूट में एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर लिखिए एक्स स्क्वायर प्लस में बीच में चार एक्स है प्लस दस है। तो हमने नियम क्या बताया था कि ये जो बीच वाला है इस संख्या में हम दो से भाग करेंगे, तो चार में अगर भाग करें दो से तो दो बचेगा, ठीक है। तो प्लस में एक बार दो का स्क्वायर करेंगे और फिर माइनस में एक बार दो का स्क्वायर इस तरह से लिख देंगे और यहाँ पर डी एक्स, तो बराबर क्या हो जाएगा सात वन अपान में, अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो एक एक्स यहाँ पर लिखेंगे ठीक है। अब यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर लिखिए प्लस। अब इसमें से हम प्लस वाला मान ले लेंगे, तो स्क्वायर है तो केवल ये दो लिया जाएगा, तो दो और सबका स्क्वायर इस तरह से कर दीजिए, ठीक है। अब बचा क्या, अब यहाँ पर ये दस बचा है, ठीक है, और फिर माइनस में दो का इस दो में घात लगा है, ठीक है, तो दो दूना चार, दस में से चार घटाएंगे तो क्या बचेगा, प्लस में छः। अब इसको भी हम रूट में करके और इस तरह से इसको हम स्क्वायर के रूप में बदल देते हैं, ठीक है। अब इस पर कौन सा फॉर्मूला अप्लाई हो सकता है, तो इस पर डायरेक्ट फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला हो जाएगा x, x का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर। इसके लिए देखिए फॉर्मूला मैं लिख दे रहा हूँ, डी एक्स अपान में एक्स का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर और रूट में हो तब हो जाएगा लॉग एक्स प्लस में रूट में एक्स का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर प्लस सी, ये फॉर्मूला, ठीक है। तो चलिए इसको हम रखते हैं फॉर्मूले पे, तो सात है तो यहाँ पर सात लिख देंगे, फिर लॉग एक्स है, ठीक है, तो एक्स के स्थान पर x plus two, x plus two, फिर प्लस, फिर रूट में एक्स स्क्वायर है तो एक्स प्लस टू का whole square, x plus two का होल स्क्वायर, प्लस है तो प्लस ए स्क्वायर मतलब कि रूट छः का स्क्वायर और प्लस सी। अब देखिए ये वाला मान और ये वाला मान दोनों सेम है, ठीक है। तो ये वाला मान हमने, ये वाला मान हमने इसको जब हल किया है तो ये मान निकला है, ठीक है। तो मतलब इसका ये हुआ कि इसके स्थान पर हम ये वाला चीज़ पुट कर सकते हैं, तो वही काम यहाँ पर हम कर देंगे। अब इसके स्थान पर हम ये वाला वैल्यू पुट कर सकते हैं, ठीक है। या फिर इसको जब आप होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे फिर इसको तोड़ेंगे तो ये कुल तोड़कर ये इतना ही आएगा, ठीक है। तो इसीलिए डायरेक्ट हम इसके स्थान पर हम ये वाला मान पुट कर देंगे। तो चलिए वही कर देते हैं। तो q बराबर मान आया log x plus two plus x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस और प्लस सी। तो इस तरह से हमारा देखिए फाइनली p का मान यहाँ, q का मान यहाँ निकल गया। अब हम क्या करेंगे, बीच में देखेंगे क्या है, माइनस है, ठीक है। तो बस p के स्थान पर p का मान, q के स्थान पर q का मान। तो चलिए वही कर देते हैं। तो पहले p का मान रखिए पाँच, फिर रूट में x का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस, ठीक है। बीच में क्या था, बीच में मान जो चिन्ह था वो माइनस का था, माइनस लगाएंगे, उसके बाद से ये वाला मान उतार देंगे, बस सात, और उसके बाद से लॉग x प्लस में टू और प्लस में और रूट में एक्स का स्क्वायर प्लस में चार एक्स प्लस में दस, ठीक है, और प्लस सी, और यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, तो देखिए चौबीस नंबर में क्या दिया है, डी एक्स अपान में एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस टू, ठीक है, जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। इसका चार विकल्प दिया गया जो कि आपके बुक में मिल जाएगा। यहाँ पर डायरेक्ट हम हल करेंगे और मान देखेंगे कि कौन सा विकल्प सही होगा, ठीक है। तो देखिए इसको हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर और ए स्क्वायर के फॉर्म में बनाएंगे। तो आई बराबर आई बराबर तो ये मान लीजिए दिया ही है, इसको हम डी एक्स अब लिखेंगे एक्स का स्क्वायर प्लस में दो एक्स प्लस में दो, ठीक है। अब ये जो बीच वाला मान है इसमें हम क्या करेंगे, दो से भाग कर देंगे तो क्या आएगा, एक आएगा। तो प्लस में एक का स्क्वायर फिर माइनस में एक का स्क्वायर इस तरह से कर देंगे, तो ये हो जाएगा डी एक्स अपान में एक्स, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो केवल एक बार केवल एक्स लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर टू एक्स से पहले प्लस है तो यहाँ पर लगाएंगे प्लस। अब इसमें से हम दोनों में से प्लस वाला मान ले लेंगे, तो प्लस वाला मान हमने लेकर होल स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। इतना हो गया, ये कुछ नहीं है। अब इसके बाद से क्या है, बचा क्या, यहाँ पर टू बचा, ये माइनस वन बचा, तो घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस में वन स्क्वायर इस तरह से हो सकता है, ठीक है। अब ये किस तरह से बन गया, यक्स का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर, फॉर्मूला होता है कि अगर दिया हो डी एक्स और यक्स का स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर, तो बराबर हम लिख देंगे वन अपान में ए और टेन इनवर्स एक्स अपान में ए प्लस सी, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला। अब इसको हम इसी पर रख देंगे तो क्या है, वन अपान ए, तो ए के स्थान पर इसमें क्या है, एक दिया है, तो अगर एक बटा एक लिखेंगे तो इसका कोई मतलब नहीं है। फिर टेन इनवर्स यक्स, यक्स के स्थान पर क्या है, एक्स प्लस वन, ए के स्थान पर एक प्लस में सी, तो इस तरह से ये कैंसिल, तो tan inverse x plus one plus में सी, और यही इसका आंसर हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप अगर बुक में देखेंगे तो आपका बी नंबर बी नंबर सही होगा, ठीक है। अगला देखिए, अब देखिए पच्चीस नंबर, ठीक है, और इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन क्या करेंगे इसको, पहले यहाँ पर देखिए बाद में एक्स का स्क्वायर है तो इसको हम पहले करेंगे और ये वाला बाद में करेंगे, ठीक है। तो इसको हम कर देते हैं डी एक्स अपान में रूट में माइनस में फोर एक्स का स्क्वायर, फिर ये नाइन प्लस में तो प्लस में नाइन एक्स, ये कुछ इस तरह से दिया गया है, ठीक है। अब क्या करेंगे इसमें माइनस जब इसमें पहले हो तब ये मामला गड़बड़ हो सकता है, ठीक है, इसको आगे नहीं हल कर सकते, इसलिए हम माइनस को कॉमन कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा डी एक्स और माइनस को इस तरह से कॉमन करेंगे तो चार एक्स का स्क्वायर, फिर ये माइनस, ये प्लस है तो ये माइनस में हो जाएगा, माइनस में नाइन एक्स, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, अब इस पर हम फॉर्मूला, जैसे कि इसको भी हम एक्स स्क्वायर और ए स्क्वायर के फॉर्म में लाएंगे, ठीक है। कैसे लाएंगे, देखिए यहाँ पर क्या है, नाइन एक्स है, तो नाइन एक्स में हम क्या करेंगे, दो से भाग करेंगे, ठीक है। तो देखिए अगर नाइन में हम दो से भाग करेंगे तो ये इतना ही रह जाएगा, तो हम क्या कर देंगे, लेकिन इसमें पहले सोचिए यहाँ पर तो कुछ भी नहीं होना चाहिए, लेकिन क्या है, चार है, ठीक है। तो जब चार है तो इसको हम कॉमन लेंगे, तो चलिए पहले कॉमन लेते हैं, उसके बाद से वो वाला काम करेंगे। तो इसमें से हम माइनस चार कॉमन ले लिए, तो क्या हुआ, एक्स का स्क्वायर, अब यहाँ तो चार है नहीं, तो इसलिए माइनस में नौ बट्टा चार इस तरह से हो जाएगा, और यक्स है तो ये यक्स। अब जाके ये सही रूप में हुआ। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम ये जो नौ बटा चार है इसमें हम दो से भाग करेंगे, ठीक है। तो नौ बटा चार पहले से दिया है, इसमें अगर हम दो से भाग कर दिए तो चार और दो के बीच में गुणे का ही संबंध होगा, तो नौ और दो ये तो कट नहीं सकता है, तो ये हो जाएगा नौ बटा आठ, ठीक है। तो अब ये नौ बटा आठ, अब इसमें देखिए चार को हम बाहर कर देते हैं एकदम, ठीक है। तो ये रूट में है, अगर रूट में हो, इसको बाहर, रूट में चार है तो इसको बाहर करेंगे तो बाहर क्या निकलेगा, दो ही तो निकलेगा, तो इसको हम दो बाहर निकाल देते हैं, तो एक बटा दो बाहर निकल गया, बचा क्या डी एक्स, और फिर रूट में ये माइनस बचा है तो माइनस रखिए, और फिर एक्स का स्क्वायर माइनस में नौ बटा चार एक्स रखिए, और ये वाला मान रख दीजिए, एक बार माइनस में नौ बटा आठ का होल स्क्वायर, फिर एक बार प्लस में नौ बटा आठ का होल स्क्वायर, ठीक है, और डी एक्स तो ऊपर लिखा ही है इस तरह से। अब इसको करेंगे एक बटा दो, फिर डी एक्स, फिर रूट में एक्स स्क्वायर है, माइनस यहाँ पर पहले लगा लेते हैं, एक्स स्क्वायर है तो उसको लिखिए एक्स, ठीक है। अभी यहाँ पर एक और ब्रैकेट लगा लेते हैं, एक्स लिख दिए। फिर इसमें से यहाँ पर जब माइनस है, ठीक है, जब यहाँ पर माइनस हो तो यहाँ लगाएंगे माइनस, अब इसमें से प्लस वाला मान ले लेते हैं, तो नौ बटा आठ और सबका होल स्क्वायर, ठीक है। अब बचा क्या, देखिए बचा यहाँ पर केवल यही वाला, तो माइनस में नौ बटा आठ और इस तरह से होल स्क्वायर करिए और डी एक्स तो ऊपर लिखा ही है। अब क्या करिए, इसको हम इस तरह से बंद कर देते हैं। अब इसको हम फिर से इसी में गुणा कर देंगे, ठीक है। माइनस जो है कॉमन लिया था, इसको हम इसी में फिर से गुणा कर देंगे। तो जब फिर गुणा करेंगे तो ये वाला पोर्शन माइनस हो जाएगा और ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा, एक बटा दो फिर डी एक्स और फिर ये माइनस में हो जाएगा एक्स माइनस में नौ बटा आठ का होल स्क्वायर और ये प्लस में हो जाएगा, प्लस में नौ बटा आठ का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए नियम क्या होता है कि ये वाला जब प्लस में तो इसको पहले लिखते हैं और ये माइनस में तो इसको बाद में लिखते हैं। तो एक बट्टा दो और उसके बाद से डी एक्स फिर सही से जब लिखेंगे तो हो जाएगा नौ बट्टा आठ, ठीक है, नौ बट्टा आठ का होल स्क्वायर और उसके बाद से ये माइनस है तो माइनस में एक्स माइनस में नौ बट्टा आठ का होल स्क्वायर, इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए फॉर्मूला क्या होता है, इसमें तो यक्स है नहीं, मतलब कि ये ए स्क्वायर है, इसमें यक्स है तो ये यक्स का स्क्वायर है। तो फॉर्मूला होता है कि जब दिया हो डी एक्स और अपान में रूट में ए स्क्वायर माइनस में एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो लिखते हैं साइन इनवर्स एक्स अपान में ए प्लस में सी, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है। तो इसी फॉर्मूला पर रख देंगे इसको हम। तो एक बटा दो पहले है तो लिखिए एक बटा दो, फिर साइन इनवर्स लिखिए एक्स अपान में ए है तो एक्स बराबर क्या है, एक्स के स्थान पर ये वाला, ठीक है, इसके साथ एक्स है तो ये वाला, तो एक्स माइनस में नौ बटा आठ हो गया, अपान में ए, तो अपान लगाइए ए, ए मतलब कि नौ बटा आठ, नौ बटा आठ। अब यहाँ पर हर को बराबर करेंगे, प्लस सी लगा दीजिए, फिर लिखिए एक बटा दो और साइन इनवर्स, इसको हम हर बराबर करेंगे तो आठ से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो हो जाएगा आठ यक्स माइनस में नौ और सबके बटा में आठ, फिर बटा में नौ, फिर उसके बटा में आठ। अब इससे ये कैंसिल हो जाएगा प्लस में सी, तो क्या हो जाएगा एक बटा दो और साइन इनवर्स आठ यक्स माइनस में नौ बटा नौ प्लस में सी, और यही इसका आंसर हो गया, ठीक है। तो इसमें बुक में आपका बी नंबर सही है, ठीक है, बी नंबर। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं इसके अगले एक्सरसाइज में। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा।